वोटिंग प्रक्रिया में बड़े बतलाव की तैयारी कर रहा है इलेक्शन कमिशन, चुनावायोग ने रिपोर्ट वोटिंग की प्रक्रिया शुरू की है, दूसरे शहर से भी अपने राज्य के लिए मतदान करने की सुविधा होगी, नौकरी के लिए या फिर पढ़ाई के ग्रे नगर लोटने की जरूरत नहीं होगी, देश में कहीं से भी मूल निर्वाजन शेत्र के लिए मतदान संभव होगा, और इलेक्शन कमिशन ने आरवी एम पर चर्चा के लिए राजनेतिक दलों को बुलाया है, राजनेतिक दलों से तकनीकी प्रशासनिक चुनोतियों पर राई ली जाएगी, प्यूश पांडे माय साथ और ज्यादा जानकारी के साथ जुड़ गए हैं, प्यूश रिमोट वोटिंग पर जोड दिया जा रहा है, और ये बहुत बड़ी राहत की बात होगी, जो की प्रवासी वोटर्स हैं, छात्र हैं या पर नौकरी के लिए एक सहर से दूसरे शहर में लोग जाते हैं, उनके लिए राहत की बात होगी। इसमें जो Representation of People Act है 1950 और 1951, इसके अलावा चुनाव आयोग का जो संचालन नियम है और चुनाव आयोग का रिज्ट्री करन जो नियम है, उस पर जच्चा की जाएगी ताथी प्रवासी मतदाता को परिवाशित करने और रिमोट वोटिंग को परिवाशित करने पर भी जच इसके अलावा चुनाव आयोग ने 31 दिसम्बर तक सभी राजनेतिक दलों से ये कहा है कि वो अपना लिखित राय भी चुनाव आयोग को दे बहुत बढ़ी बात आप कह रहे हैं, प्यूश पांडे हमें जानकारी दे रहे थे कि चुनाव आयोग का ये मानना है कि ये चुन अब बाकी राजनेतिक दलों से चर्चा होगी, राय शुमारी होगी, राय ली जाएगी और जो भी अर्चने है उसे दूर किया जाएगा और आपको बता दें कि चुनाव आयोग ने 16 जन्वरी को सभी पार्टियों को बुलाया है, प्यूश भी ये जानकारी दे रहे थे, 16 जन्वरी को अब समीक्षा की जाएगी कि इस पर कितना काम करना जरूरी है और राजनेतिक पार्टियों की क्या राय है, क्या दल सोचते ह क्योंकि ये एक तरह से चुनाव क्रांती के रूप में सामने आ सकता है, बड़ी बात ये है कि चुनाव आयोग लगातार ये सोच रहा है कि इस मामले मर विचार किया जाना चाहिए और काम किया जाना चाहिए क्या जाना चाहिए